नमस्कार साथियों, आज हम पता करेंगे कि Yes Bank के साथ क्या कर सकते हैं। ये शेयर बहुत ही प्यारा बैंक था और एक डार्लिंग कहा जाता था इंडिया की फाइनेंस इंडस्ट्री का, पर अचानक क्या हुआ इसमें कि ये हीरो से जीरो बन गया और अब क्या कर सकते हैं इसके बारे में, आइए चले हम ये सब के बारे में जानें। सबसे पहले जो नए दर्शक हैं उनका स्वागत, और अगर आप चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। पहले Yes Bank के बारे में बताते हैं। ये प्राइवेट सेक्टर बैंक है जो कि दो ब्रदर्स राणा कपूर और उनके भाई अशोक कपूर ने मिलकर बनाया था, जिसके चलते हुए 2004 में इन्होंने ये बैंक की स्थापना की थी। और ये तीन सेगमेंट मेन इनके काम करता है, कॉर्पोरेट, रिटेल और असेट मैनेजमेंट सर्विसेज। जी हाँ, इसके चलते हुए इसकी काफी अच्छी प्रमोशन हुई। ये पर्सनल बैंकिंग भी प्रोवाइड करता है, कॉर्पोरेट बैंकिंग भी प्रोवाइड करता है, बिजनेस बैंकिंग प्रोवाइड करता है और डिजिटल बैंकिंग में भी इसका काफी अच्छा हाथ है। इसके पास मोबाइल ऐप है, ऑनलाइन बैंकिंग कर सकते हैं आप अपने डेस्कटॉप से, तो काफी अच्छी सुविधा देता है कस्टमर को। अब जरा इसके करंट वैल्यूएशन की बात करते हैं। अगर आप आज देखें, 16 जुलाई को ये बंद होते हुए उन्नीस रुपए पच्चीस पैसे में बंद हुआ है। जी हाँ, ये बोथ एनएससी और बीएसई पे ट्रेड करता है और ये अच्छा स्टॉक माना जाता था शुरू में, जब बहुत तेजी से चढ़ रहा था, इसको darling of the finance industry कहा जाता था, पर ये इसके साथ में अभी पता नहीं क्या क्या हो गया है, वो हम डिटेल में बात करेंगे, जिसके चलते हुए इसकी शेयर की वैल्यू इतनी कम हो गई है। अब अगर आपको बताया जाए बैंकिंग की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है कि वो सारे कॉर्पोरेट को और पब्लिक को, रिटेल पब्लिक को और अदर अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट को लोन प्रोवाइड करते हैं। तो उनको लोन देने के लिए उनके पास एसेट कहाँ से आते हैं, उनके पास पैसा कहाँ से आता है? जी हाँ, ये पैसा हम पब्लिक उनको देती है जो हम अपने फिक्स डिपॉजिट उनके पास डालते हैं। तो अब Yes Bank ने शुरू में तो बहुत अच्छा डिपॉजिट किया क्योंकि उन्होंने इंटरेस्ट रेट ज्यादा दिया हुआ था, पर जब से ये इसमें घपला हुआ और इसमें राणा कपूर और अशोक कपूर के बीच में लड़ाई शुरू हुई, उसके चलते हुए लोगों को अच्छा नहीं लगा बैंक, उन्होंने अपने डिपॉजिट विड्रॉ करने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से इसकी वैल्यूएशन भी कम हो गई और इसके पास अवेलेबल लोन्स भी नहीं रहे, लोन्स को फुलफिल करने के लिए अवेलेबल फंड्स भी नहीं रहे। तो इसकी कंडीशन एक, एक फॉलिंग स्नोबॉल की तरह हो गई, डाउन द हिल, बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और अचानक जाकर एक, एक बहुत तेज स्पीड पकड़ लेगी जिसको आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, अब उसी हिसाब से इसका हुआ मार्केट वैल्यूएशन, कभी इसकी सौ हजार करोड़ की हुआ करती थी, अब वो पच्चीस चौबीस के आसपास रह गई है, चौबीस हजार करोड़ की रह गई है। जी हाँ, इसकी सौ हजारों में हुआ करती थी करोड़, अब ये चौबीस हजार रह गई है सिर्फ इसकी वैल्यूएशन। इसमें ऐसी बात नहीं है कि सब कुछ खराब है, इनके पास प्रोडक्ट अच्छे हैं, ये आपको इमरजेंसी क्रेडिट लाइन प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप एमएमएसएमई है या बिजनेस एंटरप्राइज है तो आप Yes Bank के थ्रू लोन अप्रूव कर सकते हैं। तो ये अच्छा, अच्छा मैकेनिज्म है उनके लिए और जो जिन लोगों को चाहिए फायदा वो भी बहुत अच्छा फायदा हो सकता है। अब जरा हम इसका लॉन्ग टर्म चार्ट देखते हैं। जैसा हमने बताया, इसकी लिस्टिंग मई 2005 में हुई थी करीब पैंतालीस रुपए पे, और अब अगर आप देखें अभी यहाँ पे तो जो ये मैंने ब्लैक सर्कल बना के दिखाने की कोशिश की गई है आपको, इसमें हुआ क्या है कि इसमें इन्होंने बहुत सारा खबर, बुरी खबर आने लगी स्टॉक मार्केट के बारे में, इसके Yes Bank के बारे में, प्रमोटर्स की लड़ाई हो रही है, डिपॉजिट को विड्रॉल हो रहा है, तो इसके चलते हुए इसका शेयर लिटरली चार सौ रुपए से गिरकर करीब एक सौ अस्सी तक आ गया। तो ये बहुत ही खराब पोजीशन थी। यहाँ पर प्रमोटर्स के पास इसका होल्ड भी बहुत कम है, बहुत छोटा प्रमोटर ने अपना स्टेक रखा हुआ है, ज्यादातर इसके एफपीआई के पास है, आ, करीब चालीस परसेंट तीस से ज्यादा इसके पास एफपीआई का था, और फिर लोन जो पब्लिक रिटेल पब्लिक है उनके पास इसका होल्डिंग था। तो इसके चलते हुए ये शेयर में काफी भूचल मच गई और ये बहुत नीचे गिरने लगा। अब जरा हम इसका वीकली चार्ट एनालिसिस करते हैं और देखते हैं ये क्या हो रहा है। जी हाँ, पिछले एक साल से ज्यादा से ये फॉलिंग डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल में है, आपको पता ही होगा। ये चार सौ से गिरना शुरू हुआ और नीचे जाके अभी उन्नीस रुपए पच्चीस पैसे पे आज बंद हुआ है। हम जरा इसकी डिटेल में एनालिसिस करेंगे अब यहाँ पे वीकली में। अब जरा इस पोजीशन को देखिए, जो ये चार महीने का ड्यूरेशन है, यहाँ पर इसका प्राइस ढाई सौ रुपए से गिरकर लिटरली तीस रुपए तक आ गया है। जी हाँ, अब इसमें इतना गिरावट होने का क्या कारण हो सकता है, अब आप समझिए इस बात को। और ये सिर्फ गिरावट की बात नहीं है, आप इसका वॉल्यूम भी देखिए। रिलेटिव बात करें तो जो वॉल्यूम बढ़ रहा है इसका यहाँ पर, जिसका प्राइस ढाई सौ से गिर के तीस रुपए रह गया है, वो एक बहुत खतरनाक बात है शेयर के लिए। कोई भी टेक्निकल एनालिसिस करेंगे आप इसका तो आपको समझ में आ जाएगा कि कुछ तो गड़बड़ चल रही है इसमें, मैनेजमेंट खराब हो सकती है, रिजल्ट्स खराब हो सकते हैं, या लड़ाई की वजह से प्रमोटर्स का स्टेक का प्रॉब्लम हो सकता है। तो जो भी हो उसकी वजह से सब कुछ मिलाकर टेक्निकल बेसिस पे ही आप बता सकते हैं कि ये शेयर यहाँ रहने के लायक नहीं है रिटेल पब्लिक के लिए, आपको निकल जाना चाहिए था इसमें यहाँ पे। अब हमारा प्रश्न ये आता है कि आपको ने शायद सुना ही होगा कि इसका एफपीओ भी निकला हुआ है, क्या हम इसका एफपीओ अप्लाई कर सकते हैं? अगर हम इसको एफपीओ पे अप्लाई करें तो थोड़ा डिस्काउंट हमें मिलेगा, और पर आपको ये देखना है कि यह क्या है, लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छा स्टॉक रहेगा आपके पास आगे चलकर। हम इस सब के बारे में आगे बात करेंगे, कृपया वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब जैसा हमने आपको बताया कि इनके पास में डिपॉजिट की प्रॉब्लम होने लगी है। जी हाँ, जब से इनकी लड़ाई डिक्लेयर हुई है, मैनेजमेंट खराब हुआ है, तो उसकी वजह से चलते हुए इनके पास डिपॉजिट की कमी होने लगी है। तो तब आरबीआई ने जब इसका टेक ओवर किया तो उन्होंने प्रशांत कुमार जी हैं एसबीआई के जो पुराने थे मेंबर, उनको एमडी और सीईओ नियुक्त किया ताकि वो इसकी रिस्ट्रक्चरिंग कर सकें, इसके शेयर होल्डर्स की वैल्यू को फिर से बढ़ा सके। उसके चलते हुए उन्होंने एफपीओ को लिस्ट किया है, जिसकी तरह वो अपने डेप्थ को कुछ कम कर सकते हैं और उनको जो लोन प्रोवाइड करना है उसको भी थोड़ी मदद मिलेगी उनको करने के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर दबाइएगा।
अब आगे बात करते हैं हम इसकी कि इसने at your finger tips service भी प्रोवाइड की हुई है। आप मोबाइल बैंकिंग कर सकते हैं, नेट बैंकिंग कर सकते हैं, इन्होंने यूपीआई भी प्रोवाइड किया हुआ है और इनका चैट बोर्ड भी है यस रोबोट करके, तो उससे आप कोई भी सहूलियत चाहिए तो उसको ले सकते हैं। इस प्रकार से अगर आप देखें तो ये जो Yes Bank है इसकी वैल्यू काफी कम हो गई थी, पर प्रशांत कुमार जी कुछ एफर्ट लगा रहे हैं इसको करने के लिए, पर इसमें समय लगेगा दोस्तों। अगर आप यहाँ पर देखें, अब हम आपको डेली चार्ट का एनालिसिस करेंगे, आप जरा चीजों को समझिए। ये एक चैनल में फंसा हुआ है, करीब तैंतीस रुपए से बीस रुपए के बीच में चैनल बहुत लंबा फंसा हुआ है। तो इसमें हो क्या रहा है हम सब बताएंगे आपको। वॉल्यूम भी देखिए, कोई ज्यादा वॉल्यूम नहीं है यहाँ पे, इसको कह सकते हैं कि एक लोअर लेवल पे कंसोलिडेशन हो रहा है यहाँ पर। हमारी सलाह, अगर आप बैंकिंग सेक्टर में रहना चाहते हैं तो आपके पास इससे दूसरे अच्छे विकल्प है जिनका करंट आउटलुक अच्छा है, जैसे कि आप एचडीएफसी बैंक जो दिग्गज बैंक माना जाता है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप पीएसयू बैंक में जाना चाहते हैं तो एक सर्टेन वैल्यू पर एसबीआई भी होगा। मैं कुछ दिनों में इसका दोनों का वीडियो बनाऊंगा, आप उसको देख सकते हैं, चैनल पर बने रहिए। पर अभी के लिए अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में जाना है तो आपके पास दूसरे ऑप्शन अवेलेबल है। हम अपनी निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस भी आपको देते हैं तो ताकि आपको नियर टर्म का पता लग जाए। हम थोड़े से बियरिश हैं अभी निफ्टी और बैंक निफ्टी में, तो हम सलाह करेंगे अगर आपको खरीदना भी है तो थोड़ा लेवल नीचे पे खरीदिएगा और स्टैगर्ड मैनर में खरीदिएगा। अब हम आपको असली सलाह बताते हैं यहाँ पे इसके सपोर्ट लेवल क्या है। तो हमने कुछ लेवल ड्रॉ किए हैं। अगर इसका नियर टर्म रेजिस्टेंस देखा जाए तो 38 का रेजिस्टेंस बनता है, और अगर इसके ऊपर जाएंगे, अगर इसको उसने ऊपर छलांग लगाई और ऊपर बना रहा तो ये 87 तक जा सकता है। जी हाँ, पर इसको वहां तक जाने के लिए बहुत मेहनत लगेगी और बहुत टाइम लगेगा। अब अगर नीचे सपोर्ट की बात करें तो इसके दो सपोर्ट आप ध्यान रखिएगा। एक तो सबसे जो इसका लो है 52 वीक, वो है पांच रुपए छप्पन पचपन पैसे के आसपास, वहां पे इसका बहुत तगड़ा सपोर्ट रहेगा, वहां से बहुत डिमांड हुई थी। और इसके अलावा इसका एक सोलह रुपए के आसपास भी एक सपोर्ट बन रहा है। तो हमारी सलाह, अगर आप Yes Bank में इतने ही उत्सुक हैं खरीदने के लिए तो आप सोलह रुपए के आसपास मार्केट से ही खरीद सकते हैं, या आप अपना एफपीओ में लगाना है तो एफपीओ में भी लगा सकते हैं, जिसके चलते हुए पर आपको इसके इंतजार बहुत करना पड़ेगा, इसका टाइम ज्यादा लगेगा आपको। अब कोरोना के चलते हुए इन्होंने अपना कॉर्पोरेट अकाउंट को भी काफी सहूलियत दी है। सैलरी अकाउंट आप अपने घर से ही खुलवा सकते हैं ताकि कॉर्पोरेट अकाउंट खोलने में उन्हें दिक्कत ना हो, नए लोग जो एम्प्लॉय ज्वाइन कर रहे हैं उनको फायदा रहे। इसका टारगेट हम बता रहे हैं करीब पिचासी रुपए का, जी हाँ एटी फाइव रुपीज का, पर आपको बहुत समय इंतजार करना पड़ेगा, करीब करीब हो सकता है दो साल तक आपको इंतजार करना पड़े, और बीच में इसकी न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन आती रहेगी तो हो सकता है ये कुछ और नीचे डिप करे। तो आपने अब समझा हमारा। अगर आप चैनल को अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।